हेलो दोस्तों, welcome to the Motor Experience. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक से डेढ़ टन के बीच कौन सी गाड़ी बढ़िया रहेंगी बिजनेस के लिए। तो भारत में small commercial vehicle segment Tata ने इंट्रोड्यूस किया 2005 में Tata इसको लॉन्च करके, और तब से आज तक इस सेगमेंट में एक से बढ़कर एक गाड़ियाँ लॉन्च हुई है और इस सेगमेंट में कंपनियों में कंपटीशन बढ़ गई है। दोस्तों तो बात करते हैं एक टन में कौन सी गाड़ी मिल सकती है। तो आपको मिलती है Tata की इंट्रा V ten. Engine की बात करें तो आपको इंजन मिलता है 0.8 litre D I common rail S C R technology पर ये बेस्ट इंजन है और ये दो सिलेंडर इंजन के साथ आता है और इसमें आपको डिस्प्लेसमेंट मिलता है seven nine eight C C. Power की बात करें तो पावर मिलता है 44 एच पी तीन हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पे और टॉर्क मिलता है 110 न्यूटन मीटर 1750 से 2500 आर पी एम पे। गियर बॉक्स की बात करें तो आपको गियर बॉक्स मिलता है G B S six five और गियर मिलते हैं फाइव प्लस वन और आपको टायर साइज़ मिलते हैं चौदह इंच के टायर्स मिलते हैं। सस्पेंशन की बात करें तो आपको फ्रंट और रियर में सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग मिलते हैं। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको thirty litre diesel fuel tank मिलती है, जिससे कि ये गाड़ी Mileage देंगी सत्रह से अठारह के एम पी एल का, ये अप्रॉक्स Mileage है। और एड ब्लू टैंक मिलती है टेन लीटर्स की। ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो आपको मिलता है दो हज़ार एक सौ बीस के जी और Payload मिलता है हज़ार के जी और आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है one seventy five M M. Cargo body dimension यानी डाली की बात करें तो आपको लंबाई मिलती है आठ पॉइंट दो फुट और चौड़ाई मिलती है पाँच पॉइंट दो फुट। Price की बात करें तो ये गाड़ी की Price स्टार्टिंग होती है six point eighty five lakh ex showroom और ये गाड़ी वारंटी प्रदान करती है दो साल या सेवेंटी टू थाउजेंड किलोमीटर्स की। और एक गाड़ी आती है एक टन में Mahindra की Supro Profit Truck Maxi. आप हमारे चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। बारह सौ के जी Payload में गाड़ियाँ अवेलेबल है, जो कि है बोलेरो की पिकअप एक्स्ट्रा लॉन्ग 1.3 टन। इसमें आपको इंजन मिलता है M two D I S R two point five litre turbocharge diesel engine और इस गाड़ी में आपको पावर मिलता है सेवेंटी फाइव एच पी बत्तीस सौ आर पी एम पे और टॉर्क मिलता है दो सौ न्यूटन मीटर चौदह से, से बाईस सौ आर पी एम पे। ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो आपको मिलता है two nine nine five K G और Payload मिलता है बारह सौ अस्सी के जी। टायर साइज़ की बात करें तो आपको पंद्रह इंच के टायर मिलते हैं। और कार्गो बॉडी डायमेंशन यानी डाले की बात करें तो आपको लंबाई मिलती है आठ पॉइंट चार फुट और चौड़ाई मिलती है पाँच पॉइंट छः फुट और ये गाड़ी की Price स्टार्टिंग होती है nine point two nine lakh ex showroom. और बारह सौ के जी में आपको Ashok Leyland की Bada Dost i1 भी आ जाएंगी, जिसमें आपको इंजन मिलता है one point five litre turbocharge intercool diesel engine और ये तीन सिलेंडर इंजन के साथ आती है और डिस्प्लेसमेंट मिलता है आपको one four seven eight C C और इस गाड़ी में आपको पावर मिलता है सत्तर एच पी तैंतीस सौ आर पी एम पे और टॉर्क मिलता है एक सौ सत्तर न्यूटन मीटर सोलह सौ से चौबीस सौ आर पी एम पे और इस गाड़ी में आपको गियर मिलते हैं फाइव प्लस वन।
और क्लच मिलता है आपको 215 mm diaphragm single diaphragm clutch मिलता है। और ये गाड़ी की सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो आपको driver plus two seating capacity के साथ ये गाड़ी आती है और इस गाड़ी में भी आपको 14 इंच के टायर मिलते हैं। सस्पेंशन की बात करें तो आपको फ्रंट एंड रियर में parabolic suspension with double acting shock absorber मिलते हैं। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको 40 लीटर डीजल फ्यूल टैंक मिलती है, जिससे कि ये गाड़ी Mileage देंगी 12 से 14 के एम पी एल का, ये अप्रॉक्स Mileage है। और आपको ग्रॉस व्हीकल वेट मिलता है 2652 के जी और Payload मिलता है 1250 के जी। और ये गाड़ी में आपको एसी का प्रावधान भी अवेलेबल है और आपको इस गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा 177 एम एम। कार्गो पर डायमेंशन की बात करें तो आपको लंबाई मिलती है 8.5 फुट और चौड़ाई मिलती है 5.9 फुट। और ये गाड़ी की Price स्टार्टिंग होती है 8 लाख एक शोरूम और ये गाड़ी वारंटी प्रदान करती है 3 साल या 1 लाख किलोमीटर्स की। आपको 1200 के जी Payload में Ashok Leyland Bada Dost एक बढ़िया ऑप्शन रहेगा। 1300 के जी Payload में आपको मिलती है Mahindra की Bolero pickup Maxi City 3000। इसमें आपको इंजन मिलता है M two D I engine मिलता है और ये 4 सिलेंडर इंजन के साथ आता है। और इसमें आपको डिस्प्लेसमेंट मिलता है 2523 सी सी और इस गाड़ी में आपको पावर मिलता है 65 एच पी बत्तीस सौ आर पी एम पे और टॉर्क मिलता है 195 न्यूटन मीटर 1400 से 2200 आर पी एम पे। और आपको इसमें गियर मिलते हैं फाइव प्लस वन और क्लच मिलता है आपको सिंगल प्लेट ड्राई क्लच। और इस गाड़ी में आपको टायर साइज मिलते हैं 15 इंच के। सस्पेंशन की बात करें तो आपको फ्रंट में मिलता है रिजिड लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन और रियर में आपको overslung rigid leaf spring suspension मिलता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको 45 लीटर डीजल फ्यूल टैंक मिलेंगे, जिससे कि ये गाड़ी Mileage देंगी 13 से 14 के एम पी एल का। आपको ग्रॉस व्हीकल वेट मिलेगा 2825 के जी और Payload मिलेगा 1300 के जी और आपको इस गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा 185 एम एम और ये गाड़ी भी driver plus two seating capacity के साथ आती है और इसका base variant driver plus one seating capacity के साथ आता है। और कार्गो बर डायमेंशंस की बात करें तो आपको लेंथ मिलेंगी यानी लंबाई 8.2 फुट और चौड़ाई मिलेंगी 5.5 फुट। और ये गाड़ी की Price स्टार्टिंग होती है 7.68 लाख एक शोरूम और ये गाड़ी वारंटी प्रदान करती है 3 साल या 1 लाख किलोमीटर्स की। 1500 के जी Payload में आपको मिलती है Tata की intra V fifty. Engine specification की बात करें तो आपको इंजन मिलता है 1.5 लीटर डी I engine और ये 4 सिलेंडर इंजन के साथ आता है और इसमें आपको डिस्प्लेसमेंट मिलता है 1496 सी सी। पावर मिलता है 79 H चार हज़ार आर पी एम पे और टॉर्क मिलता है 220 न्यूटन मीटर 1750 से 2500 आर पी एम पे। गियर बॉक्स की बात करें तो आपको गियर बॉक्स मिलता है G five two two zero gear box मिलता है और गियर मिलते हैं फाइव प्लस वन। क्लच मिलता है आपको single plate dry friction diaphragm clutch और इस गाड़ी में आपको पावर स्टीयरिंग मिलती है, हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग और टायर साइज मिलते हैं आपको पंद्रह इंच के। सस्पेंशन की बात करें तो आपको फ्रंट में सस्पेंशन मिलता है पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन और रियर में आपको semi elliptical leaf spring suspension मिलता है और आपको 35 लीटर डीजल फ्यूल टैंक मिलती है, जिससे कि ये गाड़ी Mileage देंगी 12 से 14 के एम पी एल का। ग्रॉस व्हीकल वेट मिलता है 2940 के जी और Payload मिलता है 1500 के जी और आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 177 एम एम। कार्गो बॉडी डायमेंशन यानी डाले की बात करें तो आपको लंबाई मिलती है 9.8 फुट और चौड़ाई मिलती है 5.3 फुट और ये गाड़ी की Price स्टार्टिंग होती है 8.67 लाख एक शोरूम और ये गाड़ी वारंटी प्रदान करती है दो साल या 72,000 किलोमीटर्स की। 1500 के जी Payload में आपको और दो ऑप्शन अवेलेबल है, जो कि है Tata योद्धा 1500 और Ashok Leyland की दोस्त प्लस। दोस्तों, आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.